Hello friends, welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. आज मैं आप सभी के साथ मिल्क पाउडर यानी कि सूखे दूध के पाउडर को लेकर के एक जानकारी से भरा वीडियो शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, ये जो मिल्क पाउडर है ये मार्केट में कई वैरायटीज़ में आता है, जैसे कि dairy whitener, skimmed milk powder, whole milk powder, lactogen milk powder. और इन्हीं को लेकर के अक्सर लोग कंफ्यूज रहते हैं कि इनमें से कौन सा best milk powder है बच्चों के लिए, या फिर अगर कुकिंग और baking में हम इस्तेमाल करना चाहें तो उसके लिए कौन सा अच्छा पाउडर है। तो बस आज इन्हीं कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं आज ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। काफ़ी दिनों से मेरे कुछ व्यूअर्स भी रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप एक मिल्क पाउडर को लेकर के वीडियो बनाइए, खास करके मेरी एक स्पेशल व्यूअर डॉली मल्होत्रा। तो इन्हीं सारी रिक्वेस्ट, डाउट और कंफ्यूजन को दूर करता हुआ आज का मेरा ये स्पेशल वीडियो है। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको मार्केट से कौन सा मिल्क पाउडर लेना चाहिए आपकी ज़रूरत के हिसाब से। साथ ही बताऊंगी कि बच्चों के लिए कौन सा अच्छा मिल्क पाउडर है और अगर आप कुकिंग और baking में यूज़ करना चाहें तो कौन सा बेस्ट ऑप्शन है। ये भी बताऊंगी कि अगर आपके पास ये मिल्क पाउडर ना हो तब इसके क्या सब्सटीट्यूट्स हो सकते हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही यूज़फुल और जानकारी से भरा मेरा ये वीडियो है। आप इसे एंड तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को जरूर SBSCRIBE कीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं होल मिल्क पाउडर की। ये आपको मार्केट में बहुत सारी ब्रांड्स का मिल जाएगा। खासतौर पर patanjali इसे 200 ग्राम, 500 ग्राम और 1 केजी की पैकिंग में सेल कर रहा है। इसे आप किसी भी general store, super store, super market या फिर ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ये आपको आराम से 500 ग्राम दो सौ पैंतीस रुपये का मिल जाएगा। तो अब बात आती है ये होल मिल्क पाउडर होता क्या है। तो जब गाय भैंस के दूध को इकट्ठा करके मशीनों के द्वारा इवापोरेट किया जाता है, यानी कि उसके अंदर का लिक्विड कंटेंट को पूरी तरीके से सुखा दिया जाता है, ड्राई कर दिया जाता है, तो जो पदार्थ हमें मिलता है उसी को कहते हैं होल मिल्क पाउडर। यानी कि इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया जाता है और ना ही कोई भी न्यूट्रिशियस वैल्यू इसमें से ख़त्म की जाती है। ये पूरी तरीके से प्योर दूध होता है। मान लीजिए फ्रेंड्स, आपने एक तरफ गाय या भैंस का एक गिलास दूध रखा है और दूसरी तरफ आपने मिल्क पाउडर को पानी में बॉईल करके दूध बना करके रखा है, तो दोनों की ही न्यूट्रिशियस वैल्यू सेम होंगी, दोनों का टेस्ट भी अच्छा होगा। तो इसे आप आराम से कंज्यूम कर सकते हैं। जिन लोगों के आसपास दूध अच्छा अवेलेबल नहीं होता वो लोग इस होल मिल्क पाउडर को परचेज करके अपनी दूध की रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकते हैं। ये बच्चों के लिए भी सेफ़ है। घर में आप इसे कुकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। आप इससे चाय बनाइए, कॉफ़ी बनाइए, कोई भी शेक्स बनाइए या फिर आप इससे दही भी बना करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से प्योर है और कुकिंग और baking में भी इसका काफ़ी अच्छा यूज़ है। baking में अगर आप चाहें तो इसे केक्स में डाल सकते हैं, मिठाइयों में यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, खास बात यह है कि इस मिल्क पाउडर से बना हुआ जो khoya होता है यानी कि मावा होता है, वो बहुत ही अच्छा तैयार होता है, सॉफ्ट होता है और काफ़ी टेस्टी होता है। तो आपको जहाँ पर भी ये होल मिल्क पाउडर मिले आप इसे परचेज कर सकते हैं। ये सभी जगह यूज़ होता है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Skimmed Milk Powder की। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ये Skimmed Milk Powder होता क्या है, दूसरे पाउडर से ये कैसे अलग है और इसका कुकिंग और baking में क्या यूज़ है, क्या ये पूरी तरीके से सेफ़ है। तो जब गाय और भैंस के दूध को इकट्ठा करके मशीनों के द्वारा इवापोरेट किया जाता है, दूध के पाउडर की प्रोसेस की जाती है, तब उसी प्रोसेस में एक और प्रोसेस भी की जाती है। इसके अंदर से कुछ पार्ट फैट कंटेंट का रिमूव कर दिया जाता है, यानी कि निकाल दिया जाता है। तो जो दूध पाउडर बनकर के तैयार होता है उसी को कहते हैं Skimmed Milk Powder, यानी कि ये होल मिल्क पाउडर से थोड़ा सा न्यूट्रिशियस वैल्यू में कम है, यानी कि इसमें फैट कंटेंट जो पहले 20 से 25% था, अब वो केवल 1% ही रह गया है। तो जो लोग हेल्दी ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, डाइट कॉन्शियस हैं, ज़्यादा फैट वो कंज्यूम नहीं करना चाहते, बुज़ुर्ग लोग हैं, वो लोग इस मिल्क पाउडर से बना मिल्क कंज्यूम कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर फैट की क्वांटिटी कम होती है। इसे आप कुकिंग और baking में भी यूज़ कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से सेफ़ है, बस इसके अंदर फैट यानी कि थोड़ा सा न्यूट्रिशियस वैल्यू कम होता है। तो जब होल मिल्क पाउडर आपको नहीं मिलता तो आप आसानी से Skimmed Milk Powder भी परचेज कर सकते हैं, बस थोड़ा सा हमें इसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो Skimmed Milk Powder को अब आप जान गए होंगे और होल मिल्क पाउडर को भी, दोनों ही सेम है, बस न्यूट्रिशियस वैल्यू में Skimmed Milk Powder थोड़ा सा कम है। इस Skimmed Milk Powder को आप आराम से किसी भी जनरल स्टोर, सुपरमार्केट या फिर ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आधा के जी Skimmed Milk Powder की कीमत लगभग 200 से 220 रुपए के बीच में होती है। इसकी भी काफ़ी सारी ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं, तो इसे आप किसी भी अच्छी ब्रांड का परचेज कर सकते हैं। ये 200 ग्राम, आधा केजी और 1 केजी की पैकिंग में मार्केट में अवेलेबल है। डाइट कॉन्शियस लोगों के लिए तो ये सबसे अच्छा और बेस्ट ऑप्शन है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Dairy Whitener milkpowder की। बहुत से लोग इसको लेकर के भी कंफ्यूजन में रहते हैं कि क्या ये मिल्क पाउडर है या फिर बाकी सारे मिल्क पाउडर से ये कैसे अलग है, क्या इसे पीने के लिए चाय या कॉफ़ी में यूज़ कर सकते हैं और क्या ये कुकिंग और baking में भी इस्तेमाल होता है। तो जब फ्रेंड्स गाय और भैंस के दूध को इकट्ठा करके उसे इवापोरेट करके उसमें से हल्का सा फैट कंटेंट कम करके जो हमारा Skimmed Milk Powder तैयार होता है, उसके अंदर जब एक्स्ट्रा शुगर ऐड कर दी जाती है, साथ ही एक एलिमेंट जिसका नाम होता है केजिन ऐड कर दिया जाता है, तब जो मिल्क पाउडर बनकर के तैयार होता है उसी को कहते हैं Dairy whitener. यानी कि ये बिल्कुल Skimmed Milk Powder की तरह ही होता है न्यूट्रिशियस वैल्यू में, बस इसके अंदर एक्स्ट्रा शुगर होती है और केजिन की वजह से जो ये दूध बनकर के तैयार होता है उसका कलर जो होता है सफ़ेद होता है। आपने कभी ध्यान दिया हो तो आपने देखा होगा होल मिल्क पाउडर और Skimmed Milk Powder का कलर थोड़ा ऑफ वाइट क्रीमिश सा रहता है, उसके बने दूध का कलर भी हल्का पीला ही होता है। लेकिन जो Dairy whitener से बना दूध होता है वो बिल्कुल सफ़ेद रंग का होता है, इससे बनी चाय का रंग भी अलग होता है। और इस Dairy whitener को आप आराम से किसी भी जनरल स्टोर, सुपरमार्केट या ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। आधा केजी Dairy whitener की कीमत लगभग 220 रुपये से 240 रुपये तक होती है।
इसे भी आप फ्रेंड्स आराम से कुकिंग और baking में इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको एक बात का स्पेशल ध्यान रखना है, जिस भी रेसिपी में आप इसे यूज़ कर रहे हैं उस रेसिपी की बताई हुई चीनी की मात्रा आपको कम रखनी होगी, क्योंकि जब आप इस Dairy whitener milk powder को उसमें ऐड करेंगे और इसके अंदर पहले से ही शुगर यानी कि चीनी प्रेजेंट होगी तो आपकी रेसिपी में एक्स्ट्रा शुगर हो सकती है और उसकी वजह से वो शायद ख़राब भी हो सकती है। मान लीजिए आप केक बना रहे हैं, अगर उसमें एक्स्ट्रा चीनी हो गई तो आपका केक जो है वो फूलते फूलते बीच में ही सिंक कर जाएगा, अच्छे से नहीं फूलेगा। तो ये बात आपको स्पेशली ध्यान रखनी है। अगर आप इसे मिठाइयों में यूज़ करना चाहें तब तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि मिठाइयाँ मीठी ही होती हैं तो उसमें कोई एक्स्ट्रा शुगर का चांस नहीं। तो अब आप Skimmed Milk Powder और Dairy whitener के बीच के डिफरेंस को जान गए होंगे। दोनों के बीच में केवल शुगर और एक एलिमेंट केजिन का ही डिफरेंस होता है, तो इसे आप आराम से परचेज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब एक चौथे किस्म के मिल्क पाउडर जिसे lactogen baby food milk powder कहते हैं उसके बारे में भी जान लेते हैं। इसे हम इन्फेंट फार्मूला फूड भी कहते हैं। इसके अंदर वो सारे न्यूट्रिशियस तत्व होते हैं जैसे कि विटामिन, मिनरल, आयरन और ख़ास तौर पर ओमेगा थ्री, जो कि ह्यूमन मिल्क में प्रेजेंट होते हैं। इस दूध पाउडर को स्पेशली छोटे नवजात बच्चों के लिए बनाया जाता है ताकि उनकी ग्रोथ अच्छे से होती रहे। कई बार फ्रेंड्स मैंने देखा है मेरे कुछ व्यूअर्स मुझसे पूछते हैं कि हमारे पास हमारे बच्चों का ये lactogen पाउडर बचा हुआ है तो क्या हम इसे कुकिंग और baking में इस्तेमाल कर लें, क्या हम इसे केक बनाने में मिल्क पाउडर की जगह यूज़ कर सकते हैं? तो नहीं दोस्तों, आप इस lactogen baby food milk powder को अपनी कुकिंग और baking में इस्तेमाल नहीं कर सकते, ना ही आप इसे केक बनाने में यूज़ कर सकते हैं। कारण एक छोटा सा और सिंपल सा है, इसके अंदर बहुत से न्यूट्रिशियस एलिमेंट होते हैं जो कि बच्चों की ग्रोथ के लिए होते हैं, जिनकी किसी भी तरीके से ओवर कुकिंग या ओवर हीटिंग नहीं की जा सकती। मान लीजिए आपने इस lactogen बेबी फूड पाउडर को अपने केक बनाने में यूज़ किया है और केक को बनने में लगभग 30 से 40 मिनट तक लगते हैं, तो जब ये मिल्क पाउडर के साथ आपकी कोई भी रेसिपी बेक होगी तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं रहेगा। ओवर कुकिंग और हीटिंग की वजह से वो थोड़ी सी चूई हो सकती है, केक आपका बीच में से सिंक हो सकता है और रेसिपी भी ख़राब हो सकती है। तो इस पाउडर को जो कि स्पेशली छोटे बच्चों के लिए बनाया गया है, आप उन्हीं के फूड में यूज़ कीजिए। अगर आपका बच जाता है तो आप इससे चाय या कॉफ़ी बना सकते हैं, लेकिन कुकिंग और baking में आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, ना ही इनसे मिठाइयाँ बना सकते और ना ही इनसे बना khoya भी टेस्टी और अच्छा बनेगा। तो फ्रेंड्स, अब आप whole milk powder, skimmed milk powder, dairy whitener milk powder और lactogen baby food milk powder के बारे में अच्छे से जान गए होंगे। इनके बीच का डिफरेंस अब आपको समझ में आ गया होगा। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देती हूँ। होल मिल्क पाउडर एकदम प्योर मिल्क की तरह होता है। इसके अंदर सारी चीज़ें वैसी की वैसी ही होती हैं जैसे कि एक गाय या भैंस के दूध में होती हैं, बस इसको सुखा दिया जाता है और इवापोरेट करके इसे पाउडर फॉर्म में तैयार कर दिया जाता है। Skimmed Milk Powder भी होल मिल्क पाउडर की तरह ही होता है, बस इसके अंदर फैट कंटेंट थोड़ा सा कम कर दिया जाता है।
Dairy whitener जो होता है वो एकदम Skimmed मिल्क पाउडर की तरह ही होता है, बस इसके अंदर एक्स्ट्रा शुगर और एक केमिकल केजिन को ऐड कर दिया जाता है, जिससे कि इसका कलर जो है वो सफ़ेद हो जाता है। बस कुकिंग और baking में इसका बहुत ध्यान से यूज़ करना पड़ता है क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा चीनी होती है। और जो ये लास्ट में lactogen baby food milk powder होता है ये बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है क्योंकि इसे स्पेशली छोटे यानी कि नवजात बच्चों के लिए बनाया जाता है, जिसे आप कुकिंग और baking में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हम जहां रह रहे हैं वहां इनमें से कोई भी मिल्क पाउडर नहीं मिल पा रहा, ऑनलाइन परचेज का भी टाइम नहीं है, तब क्या कर सकते हैं? तब आप अपने घर के ही गाय या भैंस के दूध को अपनी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको केक बनाना है, केक के अंदर आपको वन फोर्थ कप या हाफ कप मिल्क पाउडर डालना है, तब आप उस जगह पर उसके बैटर को दूध से ही अगर बनाएंगे तो आपका केक का स्वाद बिल्कुल वैसा ही आएगा। अगर आपको कुकिंग में मिठाई भी बनानी है तब आप गाय या भैंस के दूध को गाढ़ा करके इवापोरेट करके उसका मावा या khoya बना करके कोई भी मिठाई बना सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स मेरा आज का स्पेशल वीडियो मिल्क पाउडर के कंफ्यूजन और डाउट्स को दूर करता हुआ। उम्मीद करती हूँ अब आप इनके बीच के डिफरेंस को जान गए होंगे और अपनी रिक्वायरमेंट, अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप मिल्क पाउडर का बेस्ट सिलेक्शन कर सकते हैं। आज के लिए फ्रेंड्स बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं फिर मिलूंगी आप सभी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.